हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स मैं कुछ रोज़ के प्लांट ली हूँ, तो आज उसका reporting और reporting के समय हम कौन कौन से मिस्टेक करते हैं तो सभी मैं आगे आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो अगर पसंद आए फ्रेंड तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप लोग मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हों तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो चलिए आपको एक एक करके अपना रोज़ के प्लांट दिखाती हूँ। तो देखिए ये सभी कलम से लगाए हुए प्लांट हैं और बस ऐसे ही मिट्टी में लगाई हुई है थोड़ी थोड़ी करके, और ये मुझे काफ़ी सस्ते रेंज में मिले फ्रेंड्स, इसीलिए मैं ले आई हूँ। और सभी के कलर जो है मुझे काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगे। देखिए पर्पल कलर है जैसे, और पौधे सारे हेल्दी हैं, बस आपको लगाने का सही तरीका जानना चाहिए फ्रेंड्स। और अगर आपको ग्रो बैग में राय सस्क में लगे लगाए प्लांट मिलते हैं तो और काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहते हैं अगर आपको इस तरीके से रेट में मिल जाए। तो ये मुझे जो फ्रेंड्स मिले हैं, मैं आगे आपको इसका रेट बताती हूँ, पहले मैं दिखा देती हूँ आपके मैं मेरे जितने भी पौधे हैं। तो देखिए काफ़ी हेल्दी पौधे हैं सभी, और सभी के कलर भी आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हैं। तो कोई ये वाला जैसे आप देख सकते हैं, इसमें जो फ्रेंड्स सकर्स निकले हैं तो उसे भी मैं आगे बताऊंगी किस तरीके से हमें पौधे को रिपोर्ट करना है। तो देखिए इसका कलर कितना प्यारा लग रहा है और डबल शेप में है। और मेरे पास एक पहले फ्रेंड्स येलो कलर का था, तो वो मेरा ख़राब हो गया, चार पाँच साल पुराना था फ्रेंड्स। तो देखिए येलो कलर का भी एक मुझे मिला तो मैं ले आई हूँ। और सभी में देखिए नए नए ब्रांच भी निकले हुए हैं और पौधे काफ़ी हेल्दी हैं। और देखिए इस तरीके से इसका कलर देखिए ये भी काफ़ी खूबसूरत है। तो ये मुझे फ्रेंड्स मिले हैं सभी फोर्टी फोर्टी रुपीज़ करके। और देखिए ये एक रोज़ है, तो रोज़ के मेरे पास सात प्लांट हैं और एक जरबेरा का, तो एक मुझे फ्री में मिला। देखिए काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है और प्लांट सभी काफ़ी हेल्दी है। तो चलिए मैं दिखा देती हूँ मेरे पास जो जरबेरा के प्लांट है। तो ये जो जरबेरा है फ्रेंड्स, इसका भी कलर मेरे पास नहीं था और ये भी फोर्टी रुपीज़ ही लिए। देखिए इसका कलर देखिए काफ़ी खूबसूरत है। तो मेरे पास ये वाला कलर नहीं था तो इसलिए मैं इसे भी लाई। देखिए पहले से मेरे पास एक देखिए येलो कलर का दो प्लांट है और एक मेरे पास ये देखिए पिंक कलर का है। तो इसका फ्लावर अभी पूरी तरीके से खुली नहीं है। और यहाँ पर देखिए डबल कलर का एक साथ मैं लगा दी हूँ। तो चलिए अब मैं बताती हूँ कि कैसे हमें इसे रिपोर्ट करना है। तो सबसे पहले तो मैं सभी को देखिए इस तरीके से पानी में डाल के रख देती हूँ। तो पानी में डालने का कारण है फ्रेंड्स, ये सभी जो पौधे हैं सभी चिकनी मिट्टी में ये कलम लगे हुए हैं, तो चिकनी मिट्टी में रूट्स की ग्रोथ अच्छे से नहीं हो पाती है, इसीलिए मैं सभी को पानी में डाल के इस तरीके से एक एक करके रख देती हूँ। और जब तक ये पानी में भीगेंगे फ्रेंड्स, तब तक हम इसकी मिट्टी तैयार कर लेते हैं। चलिए, तो देखिए मिट्टी हम कैसे तैयार करें फ्रेंड्स। तो देखिए मैं यहाँ पर ली हूँ गार्डन सॉइल, जो मेरे पुराने गमलों की मिट्टी है फ्रेंड्स, तो उसे मैं ले ली हूँ। और ये देखिए काफ़ी हल्की मिट्टी है और बहुत ही अच्छी। और ये जो है फ्रेंड्स, ये कुछ नई मिट्टी है। तो नई मिट्टी मिलाने का कारण है फ्रेंड्स, इतने सारे मेरे पास पौधे हैं तो उतने मिट्टी में नहीं होगी, तो मैं कुछ नए मिट्टी और पुराने मिट्टी को मिक्स कर ली हूँ। आपके पास अगर पुरानी मिट्टी है तो बस आप वही लें। और देखिए कंपोस्ट जो गोबर की खाद है फ्रेंड्स, तो गोबर की खाद अब अभी हमें ज़्यादा नहीं मिलानी है, थोड़ी सी मैं गोबर की खाद मिलाई हूँ। और देखिए एप्सम सॉल्ट, तो एप्सम सॉल्ट से जो प्लांट शौक में जाते हैं फ्रेंड्स, तो शौक में नहीं जाएंगे और नई ग्रोथ काफ़ी अच्छे से हो पाएगी। तो देखिए छोटे टेबल स्पून है, तो चार टेबल स्पून मैं इसमें एप्सम सॉल्ट मिलाई हूँ। उसके बाद देखिए स्टोन डस्ट पाउडर, तो स्टोन डस्ट पाउडर अगर आपके पास है तो आप मिला दीजिए, या फिर आप इसके जगह बोन मिल भी मिला सकते हैं। उसके बाद साफ का फंगिसाइड पाउडर, फंगिसाइड पाउडर आपको मिलानी है क्योंकि पौधे की मिट्टी में, सॉरी जो मिट्टी में आपके फंगस का प्रॉब्लम नहीं होगा, चींटियों कुछ भी दीमक उमक का प्रॉब्लम नहीं होगा, तो आपको फंगिसाइड का पाउडर ज़रूर मिलाना चाहिए। रोज़ के प्लांट्स में काफ़ी ज़्यादा इंसेक्ट फंगस का अटैक होता है, तो आपको फंगिसाइड का पाउडर भी मिलाना है। और इसमें आप अगर नई मिट्टी ले रहे हैं फ्रेंड्स, तो आपको यहाँ पर 25% सैंड जो बालू होती है उसे आपको मिलाना है। तो मेरे पहले से जो पुरानी मिट्टी है फ्रेंड्स, इसमें बालू मिली हुई है रेत, तो मैं इसमें और रेत की मात्रा नहीं मिलाऊंगी। तो चलिए इसे मैं अच्छे से मिला देती हूँ। तो इसे आप अच्छे से आप ऊपर नीचे करके मिला लीजिए। मेरी मिट्टी थोड़ा ज़्यादा है, थोड़ा सा दिक्कत होगी फ्रेंड्स, तो मिट्टी को आपको अच्छे से मिलाना जरूरी है। चलिए अब मेरी मिट्टी देखिए अच्छे से मिल चुकी है। अब चलिए मैं रिपोर्ट कर लेती हूँ। तो रिपोर्टिंग के लिए देखिए आपको गुलाब के लिए कम से कम आठ से दस इंच का गमला लेना है। तो मैं एक दिए का टुकड़ा नीचे डाल दी हूँ। अब मैं इसमें पहले मिट्टी भर लेती हूँ, फिर मैं दिखाती हूँ आपको कैसे हमें रिपोर्ट करनी है। तो फ्रेंड्स देखिए मिट्टी आपको आधी से ऊपर भर लेनी है पहले, फिर हम पौधे को सेट करके देख लेंगे। तो इस तरीके से अगर आप मिट्टी बनाते हैं तो रोज़ के प्लांट जो है काफ़ी अच्छे से चलेंगे। वेल डन मिट्टी आप बनाइए। आप अगर फिफ्टीन परसेंट आप अगर गार्डन सॉइल ले रहे हैं फ्रेंड्स, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट कम से कम आप रेत ज़रूर लें। तो चलिए अब हम इसे देखते हैं, ये मिट्टी मेरी भीगी कि नहीं। अच्छे से आपको गीली कर लेनी फ्रेंड्स। आप आधा घंटा एक घंटा पानी में दे के छोड़ दीजिए, तब आपको और आसानी होगी। अगर आप नए लगा रहे हैं फ्रेंड्स, अगर आप बिगिनर हैं तो आप क्या करेंगे, आप पूरी तरीके से इसकी मिट्टी को नहीं खोलेंगे। तो मैं पूरी तरीके से इसकी मिट्टी को खोल दूंगी, क्योंकि चिकनी मिट्टी में लगाने से ग्रोथ अच्छे से नहीं होती है फ्रेंड्स। तो आप ऐसे भी लगा सकते हैं हल्की मिट्टी को हटा के। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको दिखेंगे, यहाँ पर जो सकर्स निकल रहे हैं, तो इसे आपको साइड करके हटा देनी। मैं आगे और आपको दिखा देती। देखिए इसमें देखिए कितने बड़े सकर्स इसके निकले हुए हैं। तो आप सोचिएगा कि ये नए पौधे उग रहे हैं तो आप खुश होइएगा, लेकिन खुश होने का जरूरत नहीं है फ्रेंड्स। ये सकर्स हैं, ये जो जंगली पौधे जो ग्राफ्टेड एरिया के नीचे से बन निकलते हैं फ्रेंड्स, ये जंगली पौधे होते हैं। इसे अगर हम ग्रोथ होने देंगे, जो हमारे मेन प्लांट है, देखिए ऊपर जो इसकी ग्रोथ देख रहे हैं आप, इससे ऊपर जो होगी वो हमारे जो पौधे रहेंगे, इससे नीचे से जो रहेंगे वो हमारे सकर्स रहेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम मिट्टी को अच्छे से अगर आप भिगा देते हैं तो आसानी से इस तरीके से अगर आप हिला देते हैं तो मिट्टी पूरी तरीके से खुल जाती है। तो इस तरीके से देखिए जो आपको ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करनी है रूट को, पूरा ज़बरदस्ती आपको इसकी मिट्टी को नहीं निकालनी है, आप भिगा के रख दीजिए, बस आपका मिट्टी आराम से निकल जाएगी। उसके बाद देखिए इस तरीके से हम इसे रिपोर्ट कर देते हैं। तो इसकी मिट्टी को आप चाहें तो पूरी तरीके से मत हटाइए, पानी में भिगो के रख दीजिए। उसके बाद जितनी मिट्टी निकल रही है अपने से उतना ही निकालिए। तो मैं पूरी तरीके से खोल दी हूँ क्योंकि मुझे पता है मैं इसे ठीक कर लूँगी। तो इस तरीके से देखिए मिट्टी डालिए, जहाँ ग्राफ्टेड एरिया के नीचे तक जो रहती है फ्रेंड्स वहाँ तक आप मिट्टी भरिए। ग्राफ्टेड एरिया के ऊपर तक, ऊपर आपको मिट्टी नहीं डालनी है। तो देखिए इस तरीके से हमारे ग्राफ्टेड एरिया के जो नीचे हैं फ्रेंड्स उस पार्ट को हमें ढक देनी है क्योंकि वहीं से सकर्स निकलते हैं। तो उसके बाद इस तरीके से हल्के हाथों से आपको दबा लेने हैं। तो हल्के हल्के अगर दबा देते हैं तो मिट्टी भी अच्छे से सेट हो जाती है, या फिर अगर और मिट्टी की ज़रूरत होगी तो आप डाल सकते हैं। तो इसी तरीके से देखिए सभी पौधे को मैं रिपोर्ट कर दे रही हूँ। और देखिए इस तरीके से मैं इसकी जो चिकनी मिट्टी है मैं इस तरीके से हटा रही हूँ फ्रेंड्स। तो उसके बाद सभी को मैं रिपोर्ट कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स सभी मेरे रिपोर्ट हो चुके हैं। और इस वाले पौधे को देखिए फ्रेंड्स, इसकी कंडीशन उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी ये ठीक हो जाएंगे, मैं आगे आपको दिखाऊंगी। और उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड्स, और एक बात का ध्यान देना है, जितने भी हमारे खिले हुए फ्लावर्स हैं पौधे में, इन्हें आपको नहीं रखनी है, क्योंकि इन्हें अगर हम छोड़ देते हैं तो हमारे प्लांट की जो नई ग्रोथ है फ्रेंड्स उसे करने में ये लेट कर देंगे। तो हमें क्या करना है, जितने भी फ्लावर्स हैं सभी को हम कट करके हटा देंगे ताकि ये पूरी एनर्जी अपनी नई ग्रोथ में लगा दें। तो इस तरीके से आपको फूलों को कट करके हटा देनी है। तो फ्रेंड्स हमें थोड़ा सा मोह तो लगता है इन फूलों को कट करने में, लेकिन अगर हमें इन्हें नहीं हटाते हैं फ्रेंड्स तो दिक्कत हो सकती है हमारे प्लांट को। तो इन इस तरीके से सभी फ्लावर को हम कट करके हटा देते हैं। देखिए तो चलिए सभी फ्लावर को कट करके मैं हटा दी हूँ। देखिए सभी के कलर देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं फ्रेंड। बिल्कुल ही कट करने का मन नहीं कर रहा था, लेकिन इन्हें कट कर देंगे तभी हम इसमें दोबारा से इसी तरीके से बहुत ही जल्द अच्छी फ्लावरिंग पाएंगे। उसके बाद चलिए हम बाल्टी में पानी ले लेते हैं और थोड़ा सा इसमें फंगिसाइड का पाउडर फिर मैं मिला दी हूँ फ्रेंड्स। आप चाहे तो नहीं भी मिला सकते हैं और अगर थोड़ा सा डाल देते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स। उसके बाद आपको पानी उतनी देनी है फ्रेंड्स ताकि जो ड्रेनेज होल है फ्रेंड्स उससे पानी बाहर निकल जाए फ़र्स्ट बार और जो मिट्टी है पूरी तरीके से अच्छे से सेट होकर बैठ जाएगी फ्रेंड्स। उसके बाद मैं आपको इसका रिज़ल्ट भी दिखाती हूँ। तो देखिए सभी में मैं पानी डाल दी हूँ। उसके बाद देखिए आठ से दस दिन बाद देखिए फ्रेंड्स इसका रिज़ल्ट सभी में देखिए नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई और उसके बाद देखिए ग्राफ्टेड एरिया के नीचे से फ्रेंड्स जंगली पौधे उगना शुरू हो गए। तो इन्हें आपको छोटे में ही तुरंत कट करके हटा देनी है, इसे बढ़ने बिल्कुल नहीं देना है ताकि नई ग्रोथ जो है पौधे की वो काफ़ी अच्छे से हो सके। और जितने भी सूखी पत्तियाँ, सॉरी फ्रेंड्स पुराने पत्तियाँ हैं सभी देखिए झड़ गई हैं और कुछ में जो पत्तियाँ हैं उनको मैं इस तरीके से कट करके हटा दे रही हूँ क्योंकि इसकी नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, मिट्टी में अच्छे से सेट हो गई है। और मैं इन्हें अभी तक धूप में नहीं रखी हूँ फ्रेंड, जहाँ पर इनडायरेक्ट सनलाइट आती है वहीं पर मैं रखी हूँ छाँव में। अब इनकी नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। अब इन्हें ऐसे जगह में रखना है जहाँ पर दो तीन घंटे की कम से कम धूप मिलती हो। इस पौधे की कंडीशन फ्रेंड्स बिल्कुल ही अच्छी नहीं थी, देखिए वो भी मेरी देखिए लग गई है और नई ग्रोथ भी स्टार्ट हो गई है। तो मेरे एक भी पौधे फ्रेंड्स ख़राब नहीं हुई है, सभी पौधे मेरे लग गए हैं। और जो भी पुरानी पत्तियां हैं फ्रेंड्स उनको भी मैं कट करके देखिए इस तरीके से हटा दे रही हूँ ताकि पौधे की ग्रोथ जो है काफ़ी अच्छे से हो। जैसे इन सब में फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी मैं ये वीडियो भी आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो बाय फ्रेंड्स, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हैप्पी Gardening.